अध्यक्षम होदय, 1945 की दुनिया निश्चित तोर पर आज से बहुत अलग थी। पूरा वैश्विक माहोर, साधन, संसाधन, समस्याएं, समाधान, सब कुछ बिन्द थे। ऐसे में विश्व कल्यान की भावना के साथ, जिस संसाधा का गठन हुआ, जिस स्वरूप में गठन हुआ, वो भी उस समय के हिसाब से ही था। आज हम एक बिलकुल अलग दोर में हैं। 21 सदी में हमारे वरतमान की, हमारे भविश्य की आवशक्ताएं और चनोतियां अब कुछ और है। इसलिए, आज पूरे विश्व समुदाय के सामने, एक बहुत बड़ा सवाल है, कि जिस संसाधा का गठन तब की परिशितियों में हुआ था, उसका स्वरूप क्या आज भी प्रासंगिक है। सदी बदल जाएं और हम न बडलें तो बडलाव लाने की ताकत भी कमजोर हो जाती है। अगर हम बीते 75 वर्षों में संयुक्तराश की उपलब्दियों का मुल्यांग डन करें, तो अनेक उपलब्दियां दिखाई देती हैं। लेकिन इसके साथ ही अनेक ऐसे उधारण भी हैं जो संयुक्तराश के सामने गंबीर आत्म मन्थन की आवशक्तां खड़ी करते हैं। ये बात सही है कि कहने को तो तिसरा विश्व उद्ध नहीं हुआ। लेकिन इस बात को नकार नहीं सकते कि अनेकों युद्ध हुए, अनेकों ग्रह युद्ध भी हुए। कितने ही आतं की हमलों ने पूरी दुनिया को थरा कर रख दिया। खुन की नदिया बहती रही। इन युद्धों में, इन हमलों में, जो मारे गए, वो हमारी आपकी तरह इंसानी थे। वो लाखों मासूम बच्चे, जिने दुनिया पर चा जाना था, वो दुनिया छोड़ कर चले गए। कितने ही लोगों को अपने जीवन भर की पूंजी, गवानी पड़ी, अपने सपनों का घर छोड़ना पड़ा। कुछ समय और आज भी सयुप्तर राज के प्रयास क्या परियाप्त थे। पिछले आठ नव महने से पुरा विश्व कोरोना वैश्वीक महामारी से संगर्स कर रहा है। इस वैश्वीक महामारी से निपटने के प्रयासों में सयुक्तर राष्ट कहा है। एक प्रभाव साली रिस्पोंस कहा है।